ने तीसरी बार प्रधानमंत्री पद की शपथ ली। 30 कैबिनेट मंत्रियों ने पद की शपथ ली है, वहीं 36 राज्य मंत्रियों ने पद की शपथ ली है। 5 राज्य मंत्री स्वतंत्र प्रभार ने पद और गोपनीयता की शपथ ली। तो इस तरह से मोदी 3.0 की शपथ सेरेमनी पूरी हो गई है और अब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की ये टीम तैयार हो चुकी है। तो तीसरी बार नरेंद्र मोदी केंद्र की सत्ता में प्रधानमंत्री के तौर पर और उनकी टीम ने आज शपथ ले ली है। 36 राज्य मंत्री हैं, 5 राज्य मंत्री स्वतंत्र प्रभार हैं। और ये तस्वीरें अगर कैबिनेट मंत्रियों की बात करें तो बीजेपी के चेहरे लगभग लगभग वही हैं, कुछ एक चेहरों को छोड़ दे 20 ऐसे मंत्री हैं जो इस बार नहीं दिखेंगे। पिछली बार वो मंत्रालय का हिस्सा थे, इस बार नहीं दिखेंगे। उनमें से कुछ ऐसे हैं जिन्होंने चुनाव जीता, कुछ हार गए थे, उन्हें बाहर किया गया है। लेकिन ज्यादातर जो कैबिनेट मंत्री हैं वो चेहरे वही हैं जो मोदी 2.0 में थे।
मैं नरेंद्र दामोदर दास मोदी ईश्वर की शपथ लेता हूं कि मैं विधि द्वारा स्थापित भारत के संविधान के प्रति सच्ची श्रद्धा और निष्ठा रखूंगा।
तो तीसरी बार नरेंद्र मोदी देश के प्रधानमंत्री बन चुके हैं और इसी के साथ नरेंद्र मोदी ने इतिहास रच दिया है। 1962 के बाद नरेंद्र मोदी एकमात्र ऐसे नेता हैं जो लगातार तीसरी बार प्रधानमंत्री बने हैं और इसी के साथ अपने 100 दिन का एजेंडा भी तैयार कर चुके हैं नरेंद्र मोदी। प्रधानमंत्री मोदी की तीसरी सरकार के लिए 100 दिन बहुत ही अहम है, क्योंकि इन्हीं 100 दिनों से पता चल जाएगा कि आखिर आने वाले 5 सालों तक मोदी सरकार की दशा और दिशा किस तरह की रहने वाली है।
मैं नरेंद्र दामोदर दास मोदी ईश्वर की शपथ लेता हूं कि
मैं राजनाथ सिंह ईश्वर की शपथ लेता हूं कि
मैं अमित अनिल चंद्र शाह ईश्वर की शपथ लेता हूं कि
विकसित भारत का संकल्प लिए नरेंद्र मोदी तीसरी बार प्रधानमंत्री पद की शपथ ले चुके हैं। 1962 के बाद ये पहला मौका है जब कोई नेता लगातार तीसरी बार देश का प्रधानमंत्री बना।
प्रधानमंत्री के रूप में मैं प्रत्यक्ष अथवा संसूचित या प्रकट नहीं करूंगा।
टीम मोदी में इस बार कुछ नए तो कुछ पुराने चेहरे शामिल हैं, जो साझा सरकार के संदेश को चरितार्थ करता है। मोदी के सबका साथ सबके विश्वास के मंत्र को पूर्ण करता है। मोदी की लगातार तीसरी बार ताजपोशी अपने आप में एक कीर्तिमान है। 10 सालों में पीएम मोदी ने दुनिया भर में भारत का डंका बजाया है और राष्ट्र अध्यक्षों से दोस्ती गांठी है। उसका असर ये रहा कि दुनिया भर से दिग्गज मोदी के शपथ ग्रहण समारोह में शामिल हुए।
मैं विधि द्वारा स्थापित भारत के संविधान के प्रति सच्ची श्रद्धा और निष्ठा रखूंगा।
narendra modi का तीसरी बार प्रधानमंत्री बनना अपने आप में काफी खास है। भले ही जनता ने बीजेपी की सीटें कम कर दी हों, लेकिन एनडीए के लिए तो जनादेश दे ही दिया और 290 पार का जनादेश मोदी सरकार के तीसरे टर्म को आसानी से नैया पार लगा देगा।
को दावे के साथ कहता हूं और पूरे भारत को जो इस वक्त हमको देख रहा है, आप लोग निश्चिंत रहें, आप लोग आनंदित रहें, देश पर विश्वास रखें, क्योंकि अब प्रधानमंत्री मोदी जी इसकी बागडोर संभाल रहे हैं और सारे अलायंस जो हैं वो सब हमारे ही विचारधारा के हैं। सनातनी विचारधारा के साथ देश को आगे बढ़ाने के विचार आराम से चलेगी, आनंद से चलेगी।
वो तो कुछ आनंद से चलेगी, तो कुछ गुनगुनाने का मन कर रहा है इस मौके पर, सुनाने का कुछ मन कर रहा है।
मैं यही कहूंगा कि आज जो मन कर रहा है, जो इस वक्त के माहौल को देख के कर रहा है, हम जिएंगे और मरेंगे ऐ वतन तेरे लिए।
चुनावी नतीजों से इतर मोदी का फोकस विकसित राष्ट्र बनाने पर है। पीएम मोदी शपथ से पहले अगले 100 दिन का टारगेट भी सेट कर चुके हैं। पीएम मोदी ने कहा है, विकसित भारत पर फोकस रखना है, भारत को तीसरी बड़ी अर्थव्यवस्था बनाना है, रिफॉर्म, परफॉर्म, ट्रांसफॉर्म पर ध्यान देना है, स्केल, स्कोप, स्किल के एजेंडे पर काम करना है और पेंडिंग योजनाओं को पूरा करने का भी निर्देश दिया है। पीएम मोदी ने मंत्रियों से साफ कर दिया है कि इस रोड मैप को लागू करना और पेंडिंग योजनाओं को भी पूरा करना है। उन्होंने कह दिया है, जिसके पास जो विभाग होगा उसके कामों को जल्द से जल्द पूरा करना है और अपने टारगेट की चिंता करनी है। यानी पीएम मोदी तीसरी बार शपथ लेने के बाद 100 दिन के एजेंडे पर आगे बढ़ चुके हैं। Bureau report, news 18।
और मोदी के 100 दिन के एजेंडे में कौन कौन से अहम मुद्दे हो सकते हैं, कौन कौन से अहम प्लान्स हो सकते हैं, वो उस पर एक नजर डाल लेते हैं। वन नेशन वन इलेक्शन जैसे मुद्दे 100 दिन के एजेंडे का हिस्सा हो सकते हैं। यूनिफॉर्म सिविल कोड, और ये तस्वीर जो इस वक्त हम आपको दिखा रहे हैं, आज दिल्ली पर दुनिया भर की निगाहें थी और आज की ही ये तस्वीर हम आपको दिखा रहे हैं। भारत को अपना 21वां प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के रूप में मिला है। राष्ट्रपति भवन में शपथ ग्रहण समारोह हुआ, शानदार समारोह हुआ। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने नरेंद्र मोदी को पद और गोपनीयता की शपथ दिलाई। प्रधानमंत्री के तौर पर तीसरी बार नरेंद्र मोदी ने शपथ ली। साथ ही राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने केंद्रीय मंत्री परिषद के सदस्यों को भी पद और गोपनीयता की शपथ दिलाई। तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं। लगातार तीसरे और देश के 21वें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी अगले 5 साल तक देश में एनडीए की सरकार चलाने वाले हैं, जिसमें हर राज्य हर वर्ग के साथ सभी एनडीए साथियों का ख्याल रखा गया है। आपको एक रिपोर्ट के जरिए दिखाते हैं। उससे पहले ये तस्वीर जहां पर राजनाथ सिंह जो पिछली सरकार में रक्षा मंत्री थे, अमित शाह जो पिछली सरकार में गृह मंत्री थे, नितिन गडकरी जो सड़क परिवहन मंत्री थे, जेपी नड्डा जो कि राष्ट्रीय अध्यक्ष और इस बार एक बार फिर मोदी कैबिनेट का हिस्सा है। मोदी कैबिनेट में पहले कार्यकाल के दौरान यानी कि 2014 में मंत्री थे और अब 2024 में फिर से कैबिनेट का हिस्सा है। अब रिपोर्ट के जरिए समझते हैं कि कौन से चेहरे को किस तरह की जिम्मेदारी।
मैं नरेंद्र दामोदर दास मोदी।
मोदी सरकार की कैबिनेट में पुराने और नए चेहरों का संयोजन है। मोदी की कैबिनेट में उत्तर प्रदेश का प्रतिनिधित्व है और मोदी की कैबिनेट में करीब करीब हर स्टेट की छाप है।
मैं राजनाथ सिंह।
मैं अमित अनिल चंद्र शाह।
मैं शिवराज सिंह चौहान।
I Haradanahalli Deve Gowda.
मैं राजीव रंजन सिंह उर्फ लालन सिंह।
मैं चिराग पासवान।
कभी ना थकने वाले, कभी ना रुकने वाले प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने अपनी टीम में भी मंत्रियों को चुन चुनकर शामिल किया है। मोदी ने अपने मंत्रिमंडल में इस बात का खास ख्याल रखा है कि सभी वर्ग, सभी राज्य शामिल हों। मोदी की कैबिनेट में न सिर्फ सभी राज्यों का ख्याल रखा गया, बल्कि सभी वर्ग को भी साधने की कोशिश की गई। बात जाति समीकरण की करें तो ओबीसी से 27 चेहरों को शामिल किया गया है। एससी समुदाय से 10 मंत्री बनाए गए, एसटी से 5, तो वहीं अल्पसंख्यक समुदाय से 5 मंत्रियों को जगह मिली। मोदी मंत्रिमंडल में उत्तर प्रदेश का भी दम देखने को मिला।
यूपी कोटे से राजनाथ सिंह को मंत्री बनाया गया। यूपी कोटे से हरदीप पुरी को मंत्री बनाया गया। यूपी से जितिन प्रसाद को मौका मिला। एसपी सिंह बघेल भी कैबिनेट में शामिल हुए। पंकज चौधरी को भी मंत्री बनाया गया है। वहीं अपना दल एस से अनुप्रिया पटेल, आरएलडी से जयंत चौधरी, तो वहीं bl verma के साथ ही kamlesh paswan को भी मंत्री बनाया गया है। भले ही पहले के मुकाबले मोदी कैबिनेट में यूपी की जगह कुछ कम हो, लेकिन संख्या जितनी भी है उसमें सभी जातिगत और इलाकाई समीकरण साधे गए हैं। इन सब के अलावा मोदी के मंत्रिमंडल में साथियों को भी सिर आंखों पर बिठाया गया, चाहे जेडीयू हो या टीडीपी, एलजेपी हो या हम, सबका दम देखने को मिला। यानी मोदी के थर्ड टर्म की टीम तैयार हो चुकी है। अब इंतजार उस एक्शन का है जिसके संकेत पीएम मोदी ने चुनाव परिणाम से।
narendra modi के नाम लगातार 4 बार मुख्यमंत्री बनने का भी रिकॉर्ड दर्ज है, यानी वो सफर जहां से ब्रांड मोदी बनने की कहानी की शुरुआत होती है। और इसी कहानी का एक सिरा आज की शाम लिखा गया जब narendra modi ने तीसरी बार प्रधानमंत्री पद की शपथ ली।
मैं नरेंद्र दामोदर दास मोदी ईश्वर की शपथ लेता हूं। यही समय है, सही समय है, भारत का अनमोल समय है, असंख्य भुजाओं की शक्ति है।
यही समय है, सही समय है, भारत का अनमोल समय है, क्योंकि ये समय narendra modi का समय है।
भारत कुछ ऐसा नहीं जो कर न सको, कुछ ऐसा नहीं।
नरेंद्र शति सफलता का ऐसा कीर्तिमान जो भारत की राजनीति में आज तक कोई नहीं बना पाया। कामयाबी की वो उड़ान जिसकी ऊंचाई को आज तक भारत की राजनीति में कोई छू नहीं पाया। मोदी का किरदार देश की राजनीति के मंच पर उस नायक की तरह उभरा है जो पिछले 22 सालों से अजेय है, अपराजेय है और जिसकी लोकप्रियता के आसपास भी भारत में तो क्या पूरी दुनिया में भी कोई नहीं आ सका है, बल्कि देश की जनता के दिलो दिमाग में छपा है। वो नाम है narendra modi.
भाग्य मेरा, सौभाग्य मेरा, मैं तुमको नवाजता हूं।
और चौंकाने वाले नतीजे जनता के सामने हैं। पूरी दुनिया बेसब्री से नया इतिहास का साफ हो गई कि तीसरी बार भी मोदी सरकार।
ચારે તરફ જે જન સૈલાબ છે એ ભારતીય જનતા પાર્ટીની પ્રચંડ જીતની જાહેરાત છે ભાઈઓ।
साल 2002 ये भारत की राजनीति के इतिहास का सबसे अहम साल है, क्योंकि ये भारत में सत्ता की राजनीति में मोदी के पदार्पण का साल है। साल 2002 से नरेंद्र मोदी का नया गुजरात शुरू होता है, जब बीजेपी के अंदर मोदी के नाम पर पहला बहुमत हासिल होता है और यहीं से नए भारत की नींव पड़ जाती है। मोदी के पहले भी साल 1995 में गुजरात के अंदर बीजेपी की सरकार बनी थी, लेकिन तब बीजेपी ने 121 सीटें जीती थी। लेकिन 2002 में मोदी ने 127 सीटें जीतकर उस वक्त अपनी ही पार्टी का रिकॉर्ड तोड़ दिया। ये ब्रांड मोदी का शानदार शुभारंभ था और तब से आज तक यानी 2002 से 2014 तक गुजरात में एक ही नाम, एक ही चेहरा छाया रहा, नरेंद्र दामोदर दास मोदी।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी इतने बड़े ब्रांड बन चुके हैं कि उनके सामने जातिवाद की पुरानी राजनीति फेल साबित हो रही है। भले ही विपक्ष जाति जनगणना के सहारे राजनीति कर रहा हो, लेकिन ये राजनीति भी मोदी ब्रांड के सामने कहीं नहीं ठहर रही।
ये घोर सांप्रदायिक लोग हैं। सेक्युलरिज्म का चोला पहना है उन्होंने, बुरखा पहना है, लेकिन वो कम्युनल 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 ही है। वे उनके लिए हर चीज देखते ही कोई भी आइडिया आता है तो कम्युनल फ्रेम में ही आता है उनको, उसके बारे में उनको कुछ आता ही नहीं।
ब्रांड मोदी के वजन को समझना हो तो 2024 का चुनाव सबसे अच्छा एग्जाम्पल है। कभी मोदी को हिटलर बताने की कोशिश हुई, कभी मोदी को पुतिन कहा गया। तानाशाह से तुलना कर नरेंद्र मोदी की छवि को धूमिल करने की साजिशें हुई, लेकिन जनता के दिलो दिमाग में जिस कामदार छवि ने छाप छोड़ी, उसके आगे विपक्ष का कोई भी मुद्दा कहीं नहीं टिकता।
अगर हमारी बात नहीं माननी है, हमारी देश की सेना की बात नहीं माननी है, तो वो अपने मित्र पाकिस्तान के लोगों की बात तो सुन ले, उनको तो मान ले।
जी, इस चुनाव में लगातार आपको अपशब्द कहे जा रहे हैं।
औरंगजेब कहा गया महाराष्ट्र के एक नेता ने, एक और विपक्षी नेता ने आपको तुगलक कहा, फिर उसके बाद तानाशाह कहा। क्या आपको बुरा लगता है, आपको गुस्सा आता है इस पे?
भाई देखिए, हम तो कामदार है, बेनामदार है, और हम कामदार लोग जन्म से ही गालियां सुन सुन करके बड़े हुए हैं, लोगों के लाते खाते खाते बड़े हुए हैं, और इसलिए इन चीज़ों को हम मन पर लेते नहीं हैं।
जी जी
हम एक प्रकार से गाली प्रूफ बन गए हैं। इतना कीचड़ उछालेंगे
जी।
कमल उतना ही ज्यादा खिलेगा।
और तो और राहुल गांधी को भी लंबे समय के बाद ही सही, लेकिन ब्रांड मोदी की शक्ति समझ में आ चुकी है। इसलिए जब भारत जोड़ो यात्रा की एंट्री राजस्थान में हुई तो राहुल गांधी का स्वागत मोदी मोदी के नारों से हुआ था। और राहुल गांधी इसके बाद भी अपने विरोधियों को फ्लाइंग किस देने पर ही मजबूर हुए, क्योंकि जब 2019 के चुनाव में राहुल ने मोदी के खिलाफ चौकीदार चोर का नारा लगाया था, तब जनता ने कांग्रेस को सजा दी थी। इसी को ब्रांड मोदी कहते हैं, जिसका मतलब है कि जनता मोदी के खिलाफ कोई बात बर्दाश्त ही नहीं करती है।
बड़े कैनवास पर एनालिसिस करना चाहिए कि जो अपने आप को न्यूट्रल कहते हैं, जिनका न्यूट्रल होना जरूरी होता है, वो कहां खड़े होते हैं, कब कैसे रंग बदलते हैं और कैसे कैसे खेल खेलते हैं, वो अब देश को जान लेना बहुत जरूरी है।
यानी 2024 के चुनावी चक्रव्यूह में विपक्ष का हर दांव ब्रांड मोदी की इमेज के आगे फीका पड़ गया।
और सबसे बड़ी बात, इस चुनाव में जितने भी दिग्गज नेताओं ने प्रचार प्रसार किया, सबने मोदी फॉर्मूला अपनाया। उससे भी बड़ी बात ये कि मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने जब भी जनसभाओं में प्रचार प्रसार किया, जनसभाएं की, तो उन्होंने कहा विपक्ष के इंडिया गठबंधन के आरक्षण वाली बात पर कि ओबीसी के जितने भी हक है उसे इंडिया गठबंधन डकार जाएगी।
हिंदुस्तान की सियासत में ब्रांड मोदी के इंपैक्ट को आंकड़ों से भी समझा जा सकता है। मोदी के प्रधानमंत्री बनने के बाद बीजेपी कैसे सफलता के शिखर पर पहुंची। साल 2009 के लोकसभा चुनाव में बीजेपी को 19% वोट मिले थे। साल 2014 के लोकसभा चुनाव में बीजेपी को 31% वोट मिले थे। साल 2019 के लोकसभा चुनाव में बीजेपी को 37% वोट मिले थे। यानी मोदी के नेतृत्व में बीजेपी 2009 के मुकाबले अपना वोट प्रतिशत दोगुना कर चुकी है।
यही ब्रांड मोदी की ताकत है जो जमीन पर दिखती है और आंकड़ों में भी नजर आती है।
आपने जिस प्रकार से हमें बहुमत देकर के सरकार चलाने का सौभाग्य दिया है, ये हम सबका दायित्व है कि हम सर्वमत का निरंतर प्रयास करेंगे और देश को आगे ले जाने के लिए हम कोई कोर कसर नहीं छोड़ेंगे।
रणनीति कितनी भी जानदार क्यों न हो, लेकिन उसमें जान तब आती है जब मोदी का नाम जुड़ जाता है। रणनीति कितनी ही असरदार क्यों न हो, लेकिन उसमें असर तब आता है जब मोदी खुद कमान संभाल लेते हैं। मोदी कभी अपने विरोधी को हल्के में नहीं लेते हैं। चाहे देश की सबसे नई पार्टी आम आदमी पार्टी हो, चाहे देश की सबसे पुरानी पार्टी कांग्रेस हो, मोदी के पास सबके लिए प्लान है। मोदी के तर्कश में विरोधियों की हर चुनौती का पक्का समाधान है।
इंडी गठबंधन वालों को देश अच्छी तरह जान गया है। ये लोग घोर सांप्रदायिक हैं, ये लोग घोर जातिवादी है, ये लोग घोर परिवारवादी है। जब भी इनकी सरकार बनती है तो इसके आधार पर ही फैसला लेते हैं।
समय से पहले चलना ये बीजेपी की स्ट्रेटजी की वो पावर बैकअप है जो उसे चुनाव जीतने वाली एक ताकतवर मशीन में बदल देता है। एमपी, राजस्थान, छत्तीसगढ़ मोदी की लोकप्रियता का ताजा उदाहरण है। मोदी की लीडरशिप में आज बीजेपी असम और त्रिपुरा में भी कामयाबी का झंडा गाड़ चुकी है। बीजेपी नॉर्थ ईस्ट के राज्यों में भी भगवा पताका फहरा देगी, ये बीजेपी के विरोधियों ने कभी सपने में भी कल्पना नहीं की थी। अब बारी दक्षिण के किले पर भगवा लहराने की है, लेकिन मोदी हैं तो सब कुछ मुमकिन है। आज मोदी के नेतृत्व में बीजेपी उस स्थिति में पहुंच चुकी है जहां उसके विरोधी ये मान चुके हैं कि मोदी के राजनीति में रहने तक बीजेपी को हरा पाना मुश्किल ही नहीं, नामुमकिन है। Bureau report, news18।
तो narendra modi तीसरी बार प्रधानमंत्री बन चुके हैं, उनकी टीम तैयार है, एजेंडा पहले से ही तय है और टारगेट 100 दिन का उन्होंने अपने मंत्रियों को पहले ही दे दिया है, जिसके बाद रिपोर्ट कार्ड भी हर बार की तरह वो देखने वाले हैं। चलिए यहां रुकेंगे एक छोटे से ब्रेक के लिए, खबरों का सिलसिला जारी है।
मैं नरेंद्र दामोदर दास मोदी ईश्वर की शपथ लेता हूं।